मोदी सरकार मुर्दाबाद, मोदी सरकार मुर्दाबाद, किसान एकता जिंदाबाद, किसान एकता जिंदाबाद, किसान एकता।
आज हरिद्वार के लक्सर क्षेत्र में महामहिम राष्ट्रपति के नाम किसानों द्वारा ज्ञापन सौंपा गया है और उसमें कहा गया है कि जो ये काला कानून बनाया गया है, इसकी अगर इसको वापस नहीं लिया गया तो हमारे किसानों द्वारा सड़कों पे उतरा जाएगा और सड़कों सड़कों को जाम किया जाएगा।
लक्सर में आज नारेबाजी करते हुए किसानों ने लक्सर तहसील में पहुंचकर उप जिलाधिकारी को एक ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन महामहिम राष्ट्रपति के नाम भेजा गया है। वहीं किसानों का कहना है कि सरकार ने जो किसानों के लिए काला कानून बनाया है, सरकार उस कानून को अतिशीघ्र वापस ले और धरना दे रहे किसानों के ऊपर जो लाठीचार्ज की गई है उससे संबंधित लोगों के खिलाफ कठोर कार्रवाई हो। वहीं उन्होंने यह भी कहा कि अगर सरकार किसानों के साथ अन्याय करती है तो हम लोग उग्र आंदोलन करने को बाध्य होंगे और लक्सर से किसान दिल्ली कूच करेंगे और अगर ज़रूरत पड़ी तो रोड जाम, रेल चक्का जाम तक भी किया जाएगा। किसानों ने कहा कि सरकार को किसानों के ऊपर थोपा गया काला कानून हर हाल में वापस लेना होगा, इसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। वहीं इस बाबत लक्सर उप जिला अधिकारी पूरण सिंह राणा ने बताया कि किसानों के द्वारा दिया गया ज्ञापन महामहिम राष्ट्रपति के नाम है, इसे शासन स्तर से महामहिम राष्ट्रपति को भेजा जाएगा। उप जिलाधिकारी ने कहा कि किसानों की कुछ क्षेत्रीय मांग भी है जिन्हें तहसील स्तर से अतिशीघ्र सुलझा लिया जाएगा।
दिया है काले कानून के खिलाफ और कुछ हमारी लोकल मांगे हैं, जैसे यहाँ किसानों का उत्पीड़न हो रहा है, पर्ची को लेकर उत्पीड़न हो रहा है किसानों का, और वहाँ एक पुलिस पर लगा रखी है वहाँ किसानों को डराने के लिए, भय दिखाने के लिए मिल मिल प्रशासन द्वारा। और एक सबसे बड़ा एक और उत्पीड़न लक्सर में हो रहा है विद्युत विभाग द्वारा। विद्युत विभाग क्या कर रहा है कि किसानों का जाके घर उनको उन, उनके बिल जो उनके जो बिल हो रहे हैं उन्हें बिल को के उस, उसमें कनेक्शन कटे जा रहे हैं, उनको लाइट से महरूम करा हटाया जा रही है, उनके बहुत उत्पीड़न हो रहा है किसानों का। और हम इस सब मांगों को लेकर चाहे हमें रोड जाम करने पड़ो, चाहे हमें कुछ बिजली घर जाम करना पड़ो, चाहे हमें मिल के खिलाफ करना पड़ो, हम सब करने के लिए तैयार हैं।
दिल्ली में जो काला कानून लाया गया है किसानों के खिलाफ, उसके खिलाफ ये हमने प्रदर्शन आज ज्ञापन दिया माननीय राज्यपाल जी के नाम, महामहिम राष्ट्रपति जी के नाम। इसके बाद अगर इस पर कोई संशोधन नहीं होता और जो उनकी साथ लाठी चलाई गई उन पर और बहुत बर्बरतापूर्वक उनके साथ बर्ताव हुआ, उसके खिलाफ अगर कोई कार्रवाई नहीं होगी तो उसके खिलाफ हम आंदोलन करेंगे और दिल्ली कूच करने के लिए भी मजबूर होंगे। यहाँ हमें सड़क जाम करनी पड़ो, चाहे रेल का चक्का जाम करना पड़ो, उससे भी हम पीछे नहीं हटेंगे।
किसान मजदूर संघर्ष समिति द्वारा महामहिम राज्यपाल जी के नाम ज्ञापन दिया गया, जिसमें उनके द्वारा जो सेंटर के स्तर से जो कृषि बिल पारित किया गया है, एक तो उसको वापसी को लेके है और बाकी तहसील स्तरीय जो कुछ मांगे हैं गन्ना किसानों की, एक तो घटतौली के रिगार्डिंग है और अन्य जो भी चीज़ें हैं, तो जो तहसील स्तर की है उस पर तहसील स्तर से प्रॉपर कार्रवाई की जाएगी और बाकी जो महामहिम राज्यपाल जी के नाम ज्ञापन है उसको प्रॉपर चैनल से भिजवाया जाएगा।